Shubman Gill versus James Anderson, हमने बहुत बार ये राइवलरी देखी है ऑन फील्ड। जब इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का टेस्ट मैच चल रहा था तो कभी एंडरसन ने shubman gill की विकेट ली, उन्हें आउट किया, तो कभी shubman gill ने एंडरसन की बॉल पे लंबे लंबे चौके और छक्के जड़े।
बिल्कुल श्वेता, जिस तरीके से सब बात कर रहे थे टेस्ट cricket में जो है वो स्लेजिंग देखने को नहीं मिल रही थी इस सीरीज में। सब जो है विराट कोहली, जो अग्रेसिव विराट कोहली है, जो अग्रेशन लेकर आते हैं टीम में, वो मिसिंग लग रहा था, लेकिन जो है उसकी कमी जाते जाते जो है पूरी कर दी shubman gill और James Anderson की उस स्लेजिंग ने। तो James Anderson ने जो है जब वो चार एक से सीरीज हार गए, अपने देश लौटे, तो उन्होंने बयान दिया कि आखिर जो ये बैंटर चल रहा था, सबके मन में ये चीजें दौड़ रही थी कि आखिर उनके बीच आखिर क्या बात हुई थी जिस चीज को लेकर आगे जॉनी बेयरस्टो भी उसका हिस्सा बन गए। तो अब जो है एंडरसन ने जो है खुलासा कर दिया है कि क्या उनकी बात हुई थी shubman gill से। एक बार चलिए उस पर नजर डालते हैं क्या बताया James Anderson ने। मैंने shubman gill से कहा था कि क्या आपने भारत से बाहर भी रन बनाए हैं? इसके जवाब में Gill ने मुझसे कहा कि मुझे अब रिटायरमेंट ले लेना चाहिए। तो बिल्कुल जिस तरीके से ये कि हमें हेल्दी बैंटर देखने को मिला दोनों ही खिलाड़ियों के बीच। एक खिलाड़ी की बात करें श्वेता, shubman gill, जो कि 24 साल उनकी उम्र है, दूसरी तरफ जो है 42 साल का वो गेंदबाज, दिग्गज गेंदबाज, जो अभी मतलब अपनी 700 टेस्ट विकेट पूरी करी है इसी सीरीज में, और 699 जो विकेट था उनका वो shubman gill के रूप में ही था। तो कहीं ना कहीं ये जो स्लेजिंग हमें देखने को मिली, इसी की वजह से थोड़ा जो है मुकाबला रोमांचक बना, वरना जिस तरीके से इंग्लैंड परफॉर्म कर रही थी बहुत ही बोरिंग मुकाबला मुझे लग रहा है पूरी सीरीज ये जा रही थी।
बिल्कुल, क्योंकि बिल्कुल वन साइडेड मुकाबला में नजर आता। पहला मुकाबला भले इंग्लैंड ने हिस्टोरिकल कमबैक करके जीता था, लेकिन उसके बाद से फिर इंडिया का कमबैक हुआ, फिर इंग्लैंड का कमबैक हमें देखने को नहीं मिला। लेकिन वहां पे ये मतलब कि जो पांचवा टेस्ट मैच था वहां हमने हमें देखने को मिला जब shubman gill स्लिप पे खड़े थे, रोहित शर्मा नहीं थे फील्ड पे।
हम्म।
उसके बाद से फिर वहां पे मतलब कि जब जब shubman gill कर रहे थे जब वहां पे बल्लेबाजी, तब की ये बात है। लेकिन उसके बाद से फिर James Anderson ने उनकी विकेट जरूर ली, लेकिन उसके बाद फिर जॉनी बेयरस्टो जब बल्लेबाजी करने के लिए, जॉनी बेयरस्टो भी इस कॉन्वर्सेशन का, इस कंट्रोवर्सी का हिस्सा बन गए थे।
बिल्कुल।
जॉनी बेयरस्टो जब आए बल्लेबाजी करने के लिए तो shubman gill स्लिप पे खड़े थे। फिर ध्रुव जुरेल से उनकी कुछ बात हो रही थी, उसके जॉनी बेयरस्टो ने shubman gill से बोला कि आपने क्या कहा था वहां एंडरसन को कि आपने रिटायरमेंट के बारे में बोला था।
बिल्कुल। आपने रिटायरमेंट लेने को कहा था। बिल्कुल।
फिर वहां पे shubman gill ने बोला कि हाँ मतलब बोला था, क्योंकि उन्होंने ही बोला था कि आपने कितने रन बनाए आउटसाइड द इंडिया, इंडिया के बाहर कितने रन बनाए।
बिल्कुल। हम्म।
तो फिर उन्होंने बोला कि हाँ, फिर उन्होंने आपके विकेट भी ली। तो फिर shubman gill ने बोला कि सो what, हंड्रेड के बाद विकेट ली, मेरी हंड्रेड हो चुकी, तो उसके बाद विकेट ली, तो उसके बाद से कोई मतलब मतलब नहीं बनता, फर्क नहीं पड़ता ऑलरेडी, क्योंकि बहुत ज्यादा उस मैच में एक जो वो सिक्स लगाया था वो तो सबको याद है, शॉट ऑफ द मैच था वो जो shubman gill ने एंडरसन को मारा था।
बिल्कुल। फर्क नहीं पड़ता। हम्म।
और पूरे मैच में ऐसा लग रहा था कि shubman gill एंडरसन में भारी लग रहे थे।
बिल्कुल। और इस वायरल वीडियो में जो लास्ट में सरफराज खान ने भी जो थोड़े से मजे ले लिए थे, सरफराज खान जब कह रहे थे जॉनी बेयरस्टो बल्लेबाजी अच्छी उस टाइम लग रहे थे, अच्छा बेसबॉल दिखा रहे थे, तो सरफराज खान ने भी थोड़े से मजे ले लिए थे।
हाँ,
उन्होंने कहा था कि अरे जॉनी बेयरस्टो को उनको, उनको ऐसा उन्होंने बोला था कि अरे इसको, इसको बोलो कि चुप बैठने को बोलो कि
चुप बैठने को बोला।
थोड़े से रन बना लिए।
थोड़े से रन क्या बना लिए, इस सीरीज में तो ज़्यादा उछल रहा है।
वो तो एपिक लाइन थी मुझे लगता है।
बिल्कुल बिल्कुल। और जिस तरीके से मतलब हम बार बार मैं मैंने पहले भी बात बोली कि विराट कोहली के मतलब मिसिंग करने मिसिंग थे इस सीरीज से, तो जिस तरीके से वो जो है अग्रेसिव जो अग्रेशन था वो कहीं ना कहीं मिसिंग लग रहा था पूरी सीरीज में। थोड़ी बहुत जो स्लेजिंग है टेस्ट cricket में ज़रूरी होती है मुझे लगता है, क्योंकि कॉन्सेंट्रेट ब्रेक करने का जो है एक तरीका होता है बल्लेबाज का, मुझे लगता है वही चीज़ जो है एंडरसन ने यूज़ करी थी shubman gill के लिए। आ, लेकिन तब तक मुझे लगता है एंडरसन ने भी काफ़ी देर कर दी थी। अगर स्लेजिंग शायद शुरू में करी होती तो shubman gill का अर्ली विकेट मिल सकता था, इंग्लैंड मैच में वापसी कर सकती थी और क्या पता मतलब who knows की मैच मुकाबला जीत भी सकते थे।
बिल्कुल, क्योंकि हमने हमेशा देखा है कि ऑस्ट्रेलियंस तो नंबर वन आते हैं स्लेजिंग के मामले में, लेकिन इंग्लैंड भी कहीं कम नहीं है। इंग्लैंड भी अच्छी खासी स्लेजिंग करती है सामने वाली टीम को, और कहीं ना कहीं ये एक स्ट्रेटजी होती है कि भाई आप सामने वाले को कुछ ऐसा मतलब ट्रिगर करो ताकि उसको कॉन्सेंट्रेशन हट जाए, मतलब कि बॉल से हट जाए और फिर वो आउट हो जाए।
बिल्कुल। हम्म।
और मुझे लगता है shubman gill के साथ भी यही होगा, क्योंकि हंड्रेड उन्होंने लगा लिया था, उसके बाद से रोहित शर्मा की विकेट गई, बेन स्टोक्स ने आते ही उनकी विकेट ली, उसके बाद फिर कुछ देर बाद ही वहाँ पर shubman gill भी चलते बने, क्योंकि दोनों की पार्टनरशिप बहुत अच्छी हो रही थी और ऐसा लग रहा था कि इंग्लैंड का उस मुकाबले में वापसी करना तो अब लगभग नामुमकिन है, क्योंकि रोहित ने भी हंड्रेड अपनी कंप्लीट की थी और Gill ने भी हंड्रेड कंप्लीट की थी।
हम्म।
फिर James Anderson जब कोई रास्ता नहीं सूझा विकेट लेने का, फिर उन्होंने सोचा चलो भाई स्लेज करके देख लेते, स्लेज किया, उसके बाद से फिर उन्हें वहां पे विकेट मिली, लेकिन उस विकेट का कोई फायदा हुआ नहीं, क्योंकि उसके बाद जो भी बल्लेबाज आए वो उनकी धुलाई ही करते गए।
बिल्कुल। बिल्कुल। और एंडरसन की बात करें, जैसे किंग कोहली को हम बोलते हैं, उनके साथ उनकी एक जो राइवलरी चलती है, सात बार उन्होंने विराट कोहली को जो आउट किया हुआ है, उससे पहले सचिन तेंदुलकर को, मतलब आती आती जनरेशन में, मतलब जनरेशन बदलती रहती है भारतीय बल्लेबाजों की, लेकिन वो खिलाड़ी वहीं का वहीं है James Anderson.
हम्म।
पहले सचिन तेंदुलकर को सात आठ बार उन्होंने आउट किया हुआ है, उसके बाद विराट कोहली को सात बार आउट किया है। अब shubman gill भी उस जो लिस्ट में शामिल हो गए हैं, टारगेट लिस्ट में मुझे लगता है बन गए हैं James Anderson की। उनका तो अभी छोटा सा करियर है, उसमें ही छह बार जो है उन्होंने उनको पवेलियन लौटा दिया है। तो कहीं ना कहीं आने वाली सीरीज, आने वाले जो मुकाबले होंगे, मुझे लगता है कि एक ये हेल्दी बेंटर एक और जो है हमें देखने को मिलेगा।
बिल्कुल, बाकी आपको कैसी लगी वीडियो, आपको कैसी लगी थी shubman gill और जिम, James Anderson और जॉनी बेयरस्टो के बीच में जो बैंटर हुआ था वो, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं।
कंट्रोवर्सी। हम्म।
साथ साथ Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।